नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ अनुष्का राय। स्वागत है आप सभी का Haryana News Express के इस खास बुलेटिन में। आइए आपको ले चलते हैं 9 जनवरी की टॉप 10 खबरों की ओर। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने शनिवार को भंडारा जिला सामान्य अस्पताल में आग लगने से हुई 10 शिशुओं की मौत के मामले में तत्काल जांच के आदेश जारी किए हैं। वहीं राज्य के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने भी आग से मरने वाले बच्चों के परिवार वालों के लिए पाँच पाँच लाख रुपए के मुआवजे की घोषणा की है। मुख्यमंत्री कार्यालय द्वारा जारी एक बयान के अनुसार मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने अस्पताल के न्यू बॉर्न केयर यूनिट में आग में जलकर मारे गए नवजात शिशुओं की मौत पर गहरा दुख व्यक्त किया है। बयान में कहा गया है कि जैसे ही मुख्यमंत्री को इस घटना के बारे में पता चला, उन्होंने स्वास्थ्य मंत्री राजेश से बात की और मामले को गंभीरता से लेते हुए टोपे ने पूरी घटना की तत्काल जांच का निर्देश दिए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को वर्चुअल माध्यम से आयोजित प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन के उद्घाटन सत्र को संबोधित करते हुए कहा कि दो मेड इन इंडिया वैक्सीनों के साथ भारत पूरी दुनिया की मानवता की रक्षा के लिए तैयार है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि इस वैश्विक महामारी के दौरान भारत ने जो सीखा, वही आत्मनिर्भर भारत अभियान की प्रेरणा बन गया है। सोलहवें प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन के संबोधन में प्रधानमंत्री ने प्रवासी भारतीयों की तारीफ कर उनका धन्यवाद भी दिया। प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत सरकार हर समय, हर पल आपके साथ, आपके लिए खड़ी है। सोलहवें प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन का मुख्य विषय आत्मनिर्भर भारत में योगदान था। पीएम ने कहा कि वैश्विक महामारी के दौर में भारत ने अपनी क्षमता दिखाई है। पहले पीपीई किट्स, मास्क, वेंटिलेटर और टेस्टिंग किट बाहर से भारत मंगाता था, लेकिन आज इस कोरोना कालखंड में ही उसने ताकत बढ़ाई। आज भारत न केवल आत्मनिर्भर बना है, बल्कि कई प्रोडक्ट्स का एक्सपोर्ट करने लगा है। अमेरिका के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बाइडेन ने कहा कि डोनाल्ड ट्रंप अमेरिकी इतिहास में सबसे अयोग्य राष्ट्रपति हैं। ट्रंप के खिलाफ महाभियोग लाने या उनके कार्यकाल के बचे हुए 12 दिन से पहले उन्हें हटाने संबंधी प्रश्न पर बाइडेन ने कहा कि 20 जनवरी को उनका पद संभालना ही ट्रंप को हटाने का सबसे त्वरित तरीका है। बाइडेन ने अमेरिकी संसद पर हमला करने वालों को कहा, घरेलू आतंकवादी बिडेन ने डेलावेयर में पत्रकारों से कहा, मैं एक वर्ष से ज्यादा वक्त से कहता आ रहा हूं कि वे ट्रंप इस पद पर रहने के लायक नहीं हैं। वे अमेरिकी इतिहास के सबसे अयोग्य राष्ट्रपति हैं, लिहाजा उन्हें हटाने के विचार का मेरे हिसाब से कोई मतलब नहीं है। उन्होंने कहा, ट्रंप को हटाने का सबसे त्वरित तरीका 20 जनवरी को मेरा शपथ ग्रहण होगा। उससे पहले या बाद में क्या कार्यवाही की जाए, इस पर कांग्रेस को फैसला लेना है। मैं बस उनके पद छोड़ने का लेकर उत्सुक हूं।
8 फरवरी 2021 से लागू होने जा रही व्हाट्सएप के इस्तेमाल की शर्तों को लेकर बवाल बढ़ता ही जा रहा है। व्हाट्सएप पर यह भी आरोप है कि अपनी कैटेगरी में वह इकलौता ऐसा ऐप है जो यूजर्स से सबसे ज्यादा डेटा लेता है। लेकिन इसी बवाल और हंगामे के बीच व्हाट्सएप ने कहा है कि वह नई सेवा शर्तों से निजी चैट रत्ती भर भी प्रभावित नहीं होंगे। व्हाट्सएप ने ये बातें प्रेस रिलीज के जरिए कही हैं। व्हाट्सएप ने अपनी रिलीज में कहा है कि नए अपडेट से व्हाट्सएप के जरिए शॉपिंग और बिजनेस करना पहले के मुकाबले काफी आसान हो जाएगा। अधिकतर लोग आज व्हाट्सएप का इस्तेमाल चैटिंग के अलावा बिजनेस ऐप के तौर पर भी कर रहे हैं। हमने अपनी प्राइवेसी पॉलिसी को बिजनेस के लिए एक सुरक्षित होस्टिंग सर्विस के तौर पर अपडेट किया है ताकि छोटे कारोबारियों को व्हाट्सएप के जरिए अपने ग्राहकों तक पहुंचने में आसानी हो सके। इसके लिए हम अपनी पेरेंट कंपनी फेसबुक की भी मदद लेंगे। रेजिग्नेशन लेटर के बारे में तो आप सभी जानते होंगे। जब हम किसी कंपनी में काम करते हैं तो वहां से रिजाइन भी कर सकते हैं, लेकिन इन दिनों सोशल मीडिया पर एक महिला का रेजिग्नेशन लेटर वायरल हो रहा है, जिसे देखकर हर कोई हैरान है। दरअसल यह रेजिग्नेशन लेटर महिला ने एक अलग अंदाज में लिखा है। इस लेटर को लोग मजे से इसे पढ़ रहे हैं। जी हाँ, दरअसल महिला ने अपने बॉस को साफ तौर पर यह बता दिया कि वो जॉब से क्यों रिजाइन कर रही हैं। अब उसके कारण को देखकर लोग हैरान हैं। वैसे महिला ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म रेडिट पर भी एक नोट शेयर किया है। इस नोट में उसने जो भी लिखा है वह उसने अपने बॉस को लिखा है। महिला ने बॉस को रूड कहते हुए अमेरिका के एक स्टोर में नोटपैड पर यह मैसेज लिखा और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी उसे शेयर किया। लद्दाख में भारत की सीमा में घूम रहे चीनी सैनिकों को भारतीय फौज ने दबोच लिया है। पूछताछ के दौरान चीनी सैनिक ने बताया कि वह रास्ता भटककर भारतीय सीमा में प्रवेश कर गया था। इस सैनिक को चुसुल सेक्टर में गुरंग घाटी के पास पकड़ा गया है। अभी चीनी सैनिक से और पूछताछ जारी है और संतुष्टि के बाद ही इस सैनिक को चीनी अधिकारियों को सौंपा जाएगा। सूत्रों के मुताबिक पीपुल्स लिबरेशन आर्मी का यह सैनिक शुक्रवार को सुबह पकड़ा गया है। एक अधिकारी ने बताया, पीएलए सैनिक एलएसी के इस तरफ सीमा पार करा गया था। इसके बाद इलाके में तैनात भारतीय सेना ने उसे कस्टडी में ले लिया था। अधिकारी ने बताया कि सैनिक से पूरे नियम और प्रक्रिया के साथ ही पूछताछ की जा रही है। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा अपने दूसरे दौरे के लिए पश्चिम बंगाल पहुंच चुके हैं। सबसे पहले उन्होंने बर्धमान में राजा गोविंद मंदिर में पूजा की। इसके बाद उन्होंने जनसभा को संबोधित किया। बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने बर्धमान में ममता बनर्जी सरकार पर हमला किया और मोदी सरकार के महत्वपूर्ण फैसलों के बारे में जनता को अवगत कराया। एक मुट्ठी चावल कार्यक्रम की शुरुआत करते हुए नड्डा ने कहा कि आपने हमारे स्वागत के लिए जो जोश दिखाया है, इसके साथ आपने तय कर दिया है कि ममता सरकार को दरवाजा दिखाने का फैसला अब आ गया है। बीजेपी पश्चिम बंगाल सरकार में सरकार बनाने जा रही है। नड्डा ने कहा कि आपकी खुशी विश्वास बताती है कि पब्लिक हमारा स्वागत करने के लिए तैयार है।
महाराष्ट्र के भंडारा ज़िले के एक अस्पताल में लगी आग की घटना ने हर किसी को हिलाकर रख दिया है। नवजात शिशु विशेष देखभाल इकाई में शुक्रवार देर रात आग लगने से 10 बच्चों की मौत हो गई। इन बच्चों की उम्र महज एक से तीन महीने के बीच की थी। वहीं हादसे को लेकर प्रशासन की बड़ी लापरवाही सामने आई है। महाराष्ट्र पुलिस के बड़े अधिकारियों ने कहा कि जब बच्चों की वार्ड में आग लगी, उस वक्त वहाँ कोई स्टाफ नहीं था, जबकि यहाँ 24 घंटे स्टाफ की ड्यूटी रहती है। सूत्रों से मिली सूचना के मुताबिक पहली नजर में हमें पता चला है कि इस वार्ड में बिना अटेंडेंट को छोड़ दिया गया था। जब शुरुआत में आग भड़की तो वार्ड के अंदर कोई मौजूद नहीं था। वहीं राज्य के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने बताया कि 10 में से तीन बच्चों की मौत जलने से हुई है, जबकि बाकी बच्चे सात बच्चों की मौत दम घुटने से हुई है। फ़िलहाल इस हादसे को लेकर जाँच के आदेश दे दिए गए हैं। ये घटना देर रात करीब दो बजे हुई है। वित्त मंत्रालय के सूत्रों से मिली सूचना के मुताबिक सोना, चांदी और कीमती रत्न एवं पत्थरों की नकद खरीद के लिए अपने ग्राहक को केवाईसी संबंध कोई नए नियम लागू नहीं किए गए हैं और केवल ऊँचे मूल्य वाली खरीद फरोख्त के मामले में ही पैन कार्ड, आधार कार्ड अथवा दूसरे दस्तावेजों की ज़रूरत होगी। वित्त मंत्रालय के राजस्व विभाग द्वारा 28 दिसंबर 2020 को जारी अधिसूचना को स्पष्ट करते हुए विभाग ने कहा है कि दो लाख रुपए से अधिक के आभूषण, सोना चांदी और कीमती धातुओं, रत्न और आभूषण की नगद खरीद पर केवाईसी की आवश्यकता देश में पिछले कुछ सालों से जारी है। एक ही कपड़ों को रोज पहनना कोई भी नहीं चाहता। आमतौर पर लोग दो दिन लगातार भी ऐसा नहीं कर पाते, खासतौर पर ऐसे में जबकि आपके पास कई ड्रेसेस हो। लेकिन बॉस्टन में एक लड़की ने ऐसा ही किया। उसने दो दिन नहीं, तीन दिन नहीं, बल्कि लगातार सौ दिनों तक एक ही ड्रेस पहनी और रिकॉर्ड बनाया, जिसके बाद उसकी ज़िंदगी ही बदल गई। खबर के मुताबिक यह रिकॉर्ड बॉस्टन की सारा रॉबिन्स ने बनाया है, जिनकी अलमारी में हर इवेंट के लिए अलग अलग कपड़े हैं। अब वह अपनी अलमारी को साफ़ करने की योजना बना रही हैं। सारा के मुताबिक वह देखेंगे कि इस पूरे साल वह क्या पहनती है। उन्होंने यह भी कहा कि इस कदम ने उनकी ज़िंदगी पूरी तरह से बदल दी है और अब वह पूरे साल अपने लिए कोई नई ड्रेस नहीं लेने जा रही है। एक जनवरी 2022 के बाद क्या होगा, इस बारे में वह बाद में सोचेंगी। इस बुलेटिन में फ़िलहाल इतना ही। अगले अंक में आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक बने रहिए Haryana News Express के साथ।